सो फाइनली यूट्यूब पर एक controversy का तो दी एंड होने जा रहा है। दरअसल अनीता जी का बेटा और उनकी बहू आ गए हैं सामने। जी हाँ, अब तक वो लोग नहीं आ रहे थे सामने। जो उनकी बहू है उनका अपना खुद का एक यूट्यूब चैनल है जिसको वो चलाती हैं, उसमें वो ज़्यादा वीडियो नहीं डालती, वो एक फूड Vlogger है और उसी से रिलेटेड वो वीडियोस डाली थी। जब से शादी की बात आई तो लोग उनको काफ़ी ज़्यादा टोंट कसने लगे थे, उनको गलत भी बोला जा रहा था। इसी बीच में जो अनीता जी हैं उनका एक स्टेटमेंट भी आया था कि मेरा बेटा जो है वो आ, लिविंग में रह रहा है, वो किसी के साथ रिलेशन में है पर शादी नहीं हुई। इसके बाद में रवीना को बहुत ज़्यादा हेट मिलने लगा। लोगों का कहना ये था कि तुम दिखावे के लिए चूड़ी पहनते हो, चूड़ा पहनते हो और मांग भरते हो, तुम्हारी शादी नहीं हुई है। उस पर उसने काली काफ़ी ज़्यादा क्लैरिफिकेशन भी दिया था, हर एक को दे रही थी। लेकिन क्योंकि वो एक Vlogger नहीं है, क्योंकि वो एक यूट्यूबर नहीं है, तो उनके लिए ये चीज़ें नहीं थी और वो बहुत ज़्यादा से परेशान हो रही थी, हरेस हो रही थी। और जब से अनीता जी ने बोलना शुरू किया उसके बाद तो उनको हेट बहुत ज़्यादा मिल रहा था। मतलब आप उनके कमेंट सेक्शन में चेक कर सकते हैं कि भाई बहुत ही ज़्यादा लोग ऊट पटांग बोल रहे थे। इसके लिए हमने पहले भी वीडियो बनाई थी कि अगर वो पर्सनली इस चीज़ को नहीं अभी डिक्लेयर करना चाहते तो उनकी पर्सनल चीज़ों को पर्सनल रहने दिया जाए, इतना पब्लिक ना बनाया जाए। और ऊपर से उनको इस तरीके से हरेस करना किसी को भी बहुत ज़्यादा गलत हो जाता है, लेकिन लोग वहाँ मान नहीं रहे थे। ऊपर से अनीता जी के बार बार अलग अलग स्टेटमेंट आ रहे थे जिसकी वजह से और उनकी बहू को जो है हेट मिल रहा था। लेकिन अभी उनका बहू और बेटा दोनों आ गए हैं रिसेंटली अपने चैनल पर। उनका जो बहू का चैनल है रागनी खन्ना, उस चैनल पर उन दोनों ने वीडियो डाली है और सभी क्लैरिफिकेशन दे दिया। उन्होंने बताया कि अक्टूबर में उन्होंने शादी कर ली थी, कोर्ट मैरिज कर ली थी। शुरू में घर वाले राज़ी नहीं थे, लेकिन अब उनको घर वालों का पूरा सपोर्ट है। वो एक फैमिली फंक्शन करेंगे जिसमें लोगों को बुलाएंगे भी, इनवाइट भी करेंगे। लेकिन क्योंकि अभी उनके घर में मृत्यु हुई है, जो बहू है रागनी है उनके घर में भी मृत्यु हुई है, प्लस आपको पता होगा कि बसंती जी के हस्बैंड की भी डेथ हो गई है, उनके घर में भी मृत्यु हुई है। तो इस वजह से अभी वो लोग कोई फंक्शन नहीं कर रहे हैं। तो इस वजह से वो अभी बताना भी नहीं चाह रहे थे, क्योंकि फिर वही है कि लोग सवाल बहुत ज़्यादा पूछते और फैमिली वाले अभी इस चीज़ के लिए परमिशन भी नहीं दे रहे थे बताने के लिए। लेकिन जब यहाँ पे बात रागनी के कैरेक्टर तक पहुँच गई, कैरेक्टर तक को लोग बोलने लगे और बहुत ज़्यादा ऊटपटांग बोल रहे थे, तो फाइनली इन लोगों को सामने आना पड़ा और फैमिली के सामने सब बातें जो चीज़ें थी उन सब चीज़ों को अब पब्लिकली इन्होंने बताना पड़ा कि भाई वो लोग मैरिज कर चुके हैं और काफ़ी टाइम पहले इन लोगों की शादी हो चुकी थी। ये एक लव मैरिज है जिसमें घर वाले भी अब सहमत है और घर वालों को ये चीज़ें भी पता है। आना जाना इन लोगों का आपस में लगा रहता है, दोनों ही एक दूसरे की फैमिलीज़ के पास में आते भी है और सब बातें भी होती है, सब कुछ सही भी है। लेकिन बस एक जो सही टाइम है उसका इंतज़ार किया जा रहा है, उसके बाद में ये चीज़ें पब्लिक कर दी जाती। लेकिन इतना ज़्यादा टॉर्चर कर दिया गया कि पब्लिक ये चीज़ें पहले ही करनी पड़ी, अब जाके आगे जाके फैमिली फंक्शन भी होगा।
उन्होंने ये भी कहा है क्योंकि उनकी वजह से लोग ये भी कह रहे थे कि आपकी वजह से बसंती को काफ़ी ज़्यादा हेट मिल रहा है। मुझे ये लॉजिक वैसे समझ में नहीं आया था कि लोग वहाँ पर रागनी को ये नाम क्यों लगा रहे थे कि आपकी वजह से बसंती को हेट मिल रहा है, क्योंकि बसंती इन चीज़ों में कहीं थी ही नहीं। तो वहाँ पर उन्होंने ये चीज़ें भी आके लोगों के सामने क्लियर की है कि मतलब आप जिसका नाम ले रहे हैं, फुल नाम तो नहीं लिया, लेकिन वहाँ पे बसंती की वजह से टारगेट किया जा रहा था कि बसंती को हेट मिल रही है तुम्हारी वजह से, कि हमारा उनसे कोई मतलब ही नहीं है, मैं जानती ही नहीं हूँ कोई कौन है। और शायद बसंती को या उनके गांव वालों को भी अभी ये चीज़ें नहीं पता थी कि भाई इस तरीके से शादी हो चुकी है। तो उन्होंने यही कहा है कि भाई उनसे हमारा कोई मतलब ही नहीं था, तो उनको हेट देना या उनको हेट पड़वाना या उनकी वजह से मुझे हेट पड़ना, वो भी चीज़ें गलत है, वैसे भी चीज़ें ना करें। तो फाइनली अभी ये चीज़ें साफ़ हो चुकी है कि हाँ शादी हुई है और दोनों की शादी कोर्ट मैरिज हुई है और दोनों अब सामने आ चुके हैं। तो I think in चीज़ों में अभी कोई डाउट होना नहीं चाहिए। बाकी अनीता जी ने ये चीज़ें क्यों कही क्यों नहीं कही, ये चीज़ें अभी भी मुझे समझ में नहीं आ रही है। लेकिन जहाँ तक अगर थोड़ा जो है लॉजिक लगा लिया जाए तो यही लगता है कि शायद उनका इरादा ये था कि फिर ये कह देंगे कि भाई दोनों ने एक दूसरे को पसंद कर रखा था, अब हम शादी करवा रहे हैं। कोर्ट मैरिज वाली बात ये लोग नकार ही देते वहाँ पर। तो चलिए हम करते हैं वीडियो को एंड और मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। यही कहना चाहूँगी मैं, मैंने रागनी खाना की वीडियो देखी है, काफ़ी डिसेंट लेडी है, काफ़ी डिसेंट लड़की है, अभी नई नई शादी हुई है, वो इन सब चीज़ों में नहीं है, तो उनको इतना हेट ना दिया जाए। ऊपर से किसी लड़की के कैरेक्टर के बारे में या किन चीज़ों के बारे में बोलने का हमको या किसी को कोई हक नहीं पड़ता, क्योंकि हमारे बच्चे या हमारे घर में रहने वाले बच्चे क्या कर जाएं आगे हमें कुछ नहीं पता होता। तो इसलिए कभी किसी को कैरेक्टर पर तो एटलीस्ट नहीं बोलना चाहिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thank you so much.